हेलो स्टुडेंट बचो आज हम आपको पढ़ाएंगे मल्टिप्लिकेशन बचो आप कैसे हैं यास आप घर में रहिए स्वस्त रहिए और खुश रहिए खोब खेलिए और खोब पढ़िए इस लॉकडाउन के समय में आप घर पे रहते हुए बचो समय किस प्रकार बिताना ह कुछ खेलना है तो कुछ पढ़ना है इसी के कॉर्डिंग हम सभी टीचर्स अपनी मेहनत से पूरे प्रयास से आपको पढ़ाने के कोशिश कर रहे हैं और सभी सब्चेक के सारे वीडियो अच्छे अच्छे बना करके आपको समझाने की कोशिश कर रहे हैं जिससे आप घर पर रहते वे अपनी पढ़ाई को पूरी करते रहें ओके बचो तो आज हम पढ़ेंगे मल्टिप्लिकेशन मल्टिप्लिकेशन चेप्टर में अभी तक आपने पढ़ा है मल्टिप्लिकेशन और नंबर लाइन एंड इसके काउंटिंग और आज आप पढ़ने जा रहे हैं वर्टिकली मल्टिप्लिकेशन, तो बच्चों, वर्टिकली मल्टिप्लिकेशन as like addition and subtraction, जैसे आप लोगोंने addition and subtraction को उनके प्लेस में लिखा था, once and tenths places में, इसी प्रकार से, जैसे आपके पास क्या नमबर है, five into two, okay बच्चों, तो five into two, two का टेबल आपको five times पढ़ना है, okay first of all, read table of two in five times, two fives are ten, तो ten में zero right in one place and one right in ten place, okay बच्चों, इसको हम कहते हैं, वर्ट का ले मल्टिक्लिकेशन, जिसमें आपको numbers किसमें लिखने column है, इसी प्रकार से, question number two, six into two, you have number six into two, two का टेबल आपको six times पढ़ना है, तो बच्चों, read table of two, two six ना, twelve, twelve में two right in one place and one right in ten place, okay बच्चों, इसी प्रकार से, question number three, five into four, यानि अब आपको five को टेबल, कितने times पढ़ना है, four times, five four जा, twenty, twenty में two right in one place and, sorry, zero right in one place and two right in ten place, तो बच्चों, इस प्रकार से, आपको एवर्ट के लिए, multiplication सॉल्फ करना है, इसके लिए बच्चों, आप सभी को टेबल्स लर्ण होने चाहिए, तो आप सबने चुट्टियों में टेबल्स तो लर्ण करी लियोंगे, ओके बच्चों, मुझे उमीद है, कि आप सभी बच्चे मन लगा करके पढ़ रहे होंगे, और जो भी आपको वर्ण दिया जाते हैं, उसे भी आप बहुत ही अच्छों से, अपनी नोट बुक में, और बुक में, वक्षेट के अकॉर्डिन सॉल्फ कर रहे होंगे, तो पढ़ते रहें, ओके बच्चों, बाई बाई